क्योंकि आप सब मेरे चैनल पर कितना कितना प्यार
कहते हैं परिवर्तन से डरना और संघर्ष से कतराना हमारी सबसे बड़ी कायरता होती है। परिवर्तन से मत डरो, अगर आप कुछ अच्छा खो सकते हो तो याद रखना कि आप उससे भी अच्छा हासिल कर सकते हो। जब भी आपको लगे कि आपकी मेहनत के अनुसार आपको परिणाम नहीं मिल रहे हैं तो ख़ुद को एक चीज़ ज़रूर याद दिलाएं कि अभी भी कुछ ऐसी कमी है जो आपकी मेहनत में रह रही है। तो चलिए उसी कमी को पूरा करते हुए आज के दिन की शुरुआत करती हूँ इसी पॉजिटिव थॉट के साथ।
नमस्कार, आदाब, खम्मा घड़ी, बड़ा कम एंड सत श्री अकाल। मैं Rekha आप सबका स्वागत करती हूँ आज के अपने न्यू ब्लॉग में। तो चलिए बने रहिएगा ब्लॉग में एंड तक। और सबसे पहले आप सबको ढेर सारा thanks, क्योंकि आप सब मेरे चैनल पर कितना कितना प्यार दिखा रहे हैं, ये अब दिखने लगा है और मैं बहुत बहुत खुश हूँ, मेरी मेहनत रंग ला रही है। तो चलिए आज का ब्लॉग बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। मैं कुछ मज़ेदार से kitchen tips और होम टिप्स आप सबसे शेयर करूँगी और आपके बहुत बहुत काम आने वाले हैं विंटर में। तो चलिए चलते हैं अपने टिप्स की तरफ।
तो चलिए टिप्स नंबर वन के बारे में बात कर लेते हैं। तो मैंने ले लिया है यहाँ धूप बत्ती का एक पैकेट। और जब विंटर आ जाती है ना तो ये जो धूप होती है ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है और इसको बनाना बहुत मुश्किल होता है सुबह सुबह। तो हम जल्दबाजी में ही जैसे तैसे करके बाती को बना के और पूजा कर लेते हैं। इससे क्या होता है, हम आराम से भगवान को दो मिनट भी नहीं दे पाते हैं। और ऐसे में अगर आप एक वर्किंग वूमेन हैं या फिर आपके छोटे बच्चे हैं या फिर आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो विंटर की जो मॉर्निंग रूटीन होती है वो बहुत फास्टली होती है। और अगर आपको पूजा पाठ करने के लिए जाना हो तो और ज़्यादा बिजी हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक दिया जला लिया है और उस पर ये बहुत सॉफ्ट हो जाती है, बस हल्का सा इसको लो लगाना है और इस तरह से बस आप पाँच से दस मिनट में ही इसको बना सकते हैं। और ये बहुत सारी इस तरह से आप बना के स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। और लो दिखाते ही ये इतनी सॉफ्ट हो जाती है कि आप हल्के से ही इसे बनाएंगे तो ये आराम से बन जाएगी। और मैं ऐसे ही करती हूँ। तो सुबह की भागदौड़ में क्या होता है, हम भगवान जी को दो मिनट भी अच्छे से नहीं दे पाते और पहले से ही हम सारे काम इस तरह के पूजा के करके रखेंगे तो हमें दिया लगाना बहुत आसान हो जाएगा। तो है ना बहुत कमाल के टिप्स। तो प्लीज़ आप ज़रूर अपनाइएगा ये टिप्स अपने घरों में, बहुत ही यूज़फुल है आप सबके लिए। और ऐसे ही अब हम टिप्स नंबर टू के बारे में बात करते हैं। तो देखिए हमने धूप की जैसे बत्तियां बनाई थी, सेम उसी की तरह हमें कॉटन की भी कुछ बत्तियां बना लेनी है। घरों में दिया तो सब करते ही हैं दिया बत्ती, तो ये काम भी अगर हम पहले से ही करके रख लेंगे तो हमें पूजा करने में किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी और हम भगवान जी को एक मिनट के बजाय दो मिनट एक्स्ट्रा दे पाएंगे अपने मन की शांति के लिए। तो देखिए आप इन बातियों को भी दो से तीन महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। और ये बहुत ही सिंपल सी और आसान सी टिप्स है और मैं आप सबके साथ इस तर, इसीलिए लेकर आई हूँ क्योंकि मॉर्निंग का जो रूटीन है वो लेडीज़ों का बहुत फास्टली होता है विंटर में। और अब बात कर लेते हैं टिप्स नंबर थ्री के बारे में और ये भी बहुत कमाल की टिप्स है और आप बिल्कुल भी इसे आ, मिस मत कीजिएगा। तो यहाँ पे जो भी हम चाय बनाते हैं ना मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में, और आजकल तो विंटर है तो कितनी कितनी चाय बनती है घरों में, तो जितनी भी चाय पत्ती होती है ना उसको आप अपने गमलों में यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ, ये आपके पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है और आपके पौधे बहुत ही ज़्यादा हष्ट-पुष्ट रहेंगे इससे। आप कभी ज़रूर यूज़ करके देखना। तो आप इसे मिट्टी में मिला के इस तरह से स्टोर करके रख सकते हैं और इसकी बहुत अच्छी सी एक खाद बन जाती है। और आप चाहें तो इसे हाथों हाथ भी अपने पौधों में डाल सकते हैं। ये बहुत ही कमाल का टिप्स है। तो चलिए अब टिप्स देख लेते हैं नंबर फोर। तो यहाँ पे जो गैस का बर्नर, ये जो चूल्हा है, स्टैंड है ना, ये बहुत ही गंदा हो जाता है विंटर में जब खाना बनता है ना, पराठे बनते हैं और बहुत सारा दिन मतलब ऐसा हो जाता है कभी-कभी कि चूल्हा रुकता ही नहीं है और जलता ही रहता है। तो बस ऐसे में मैंने ले लिया है यहाँ पे मीठा सोडा। तो मीठा सोडा तो सभी के घरों में होता ही है। तो बस इसकी जो चिकनावट है और जो इसकी लेयर है ना, ये बहुत ही ज़्यादा देखिए हार्ड हो गई है। तो इसको मैंने इसको छुटाने के लिए यहाँ पे इस पर सोडा लगा के रख दिया है दस मिनट के लिए और तब तक मैं यहाँ चूल्हा साफ़ कर ले रही हूँ। और ये बिल्कुल रफली हो जाता है, बिल्कुल ईजी और किसी भी तरह का इसको झंझट नहीं है साफ़ करने का। बस आप थोड़ा सा अगर ज़्यादा इसमें मेहनत लग रही है तो आप लेमन डाल लेंगे तो बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगी और बहुत ही आसानी से ये क्लीन हो जाएगा और ये मिनटों में साफ़ होने वाली ट्रिक है। और आप इस तरह से बहुत ही इजीली आप चूल्हे को अपने साफ़ रख सकते हैं। तो अगर दिन में एक बार चूल्हा साफ़ हो जाए ना अच्छे से तो आप आराम से दो तीन दिन आराम से उस पर खाना बना सकते हो। बाकी डीपली तो हर दिन सफाई होती है चूल्हे की, लेकिन आप हफ्ते में ये सफाई ज़रूर करेंगे तो आपका चूल्हा कभी भी गंदा नहीं होगा। तो चलिए अब टिप्स नंबर की बात कर लेते हैं फाइव की। तो यहाँ पे मैंने ले लिए है कुछ मटर। तो मटर का सीज़न है, लेकिन मटर बहुत ज़्यादा ठंडी होती है और हमारे हाथों को बहुत ज़्यादा ठंड लगती है जब हम ठंडी ठंडी मटर को फ्रिज से निकालते हैं। और जब मॉर्निंग में बच्चे स्कूल जाते हैं या फिर वर्किंग वुमेन हैं तो उनके लिए ये काम बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है, इतनी जल्दी जल्दी सब काम कर पाना। तो आप इस तरह से सारी मटर को एक बार में ही छील के और पूरे हफ्ते के लिए स्टोर कर सकती हैं बिना फ्रिज के। और आपके पास फ्रिज है तो आप फ्रिज में भी कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और आप जब भी खाना बनाने जाएंगे तो फटाफट से आपको देखिए मटर छीली मिलेगी तो कितना अच्छा लगेगा देख के। और यहाँ पे देखिए मैं इस तरह से बिना फ्रिज के ही मटर को आठ दिन के लिए स्टोर कर लेती हूँ। और जो छिलके हैं वो छिलके हमारे जो दूध वाले भैया हैं उनको मैं दे देती हूँ गाय के लिए।
और अब बात करते हैं टिप्स नंबर सिक्स के बारे में। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने धनिया, और धनिया में किसी भी तरह का मॉइस्चर या लिक्विड पानी नहीं होना चाहिए। और आप इस धनिए को भी आठ दिन के लिए आराम से स्टोर कर सकते हो बिना फ्रिज के। तो यहाँ पे जो भी धनिया है इसमें से मैंने सारी गंदगी निकाल ली है, किसी भी तरह की ख़राब सली गड़ी पत्ती इसके अंदर नहीं होनी चाहिए। तो आप पूरे हफ्ते का धनिया इस तरह से स्टोर करके रख सकते हो, बस इसके अंदर एयर नहीं जाना चाहिए और आप किसी रबड़ बैंड से इसको बांध के रख सकते हो। अब बात करते हैं टिप्स नंबर सेवन की। तो लहसुन का तो बहुत ही ज़्यादा काम रहता है विंटर में, और लहसुन का खाना बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है हमारी बॉडी के लिए। तो यहाँ पे लहसुन को छीलने की बहुत ही आसान सी टिप्स मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए, लहसुन को ऊपर से इस तरह से काट लेना है और बस इस तरह से काट के इसमें डाल देना है गर्म पानी। और इस गर्म पानी को डाल के सिर्फ दो तीन मिनट के लिए आप इसे थोड़ा सी थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने दें। उसके बाद ही देखिए ये बहुत ही आसानी से जो इसकी स्किन है वो छोड़ देता है। और आप इस तरह से लहसुन को भी पूरे हफ्ते के लिए स्टोर करके रख सकते हो। तो विंटर में है ना कमाल की टिप्स, आप इस तरह से टिप्स को अपना सकते हैं और आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में और इसके बिन, इसको बिना फ्रिज के ही स्टोर करके रख सकते हैं पूरे हफ्ते के लिए। ये बहुत ही कमाल की टिप्स है। तो कैसी लगी है मेरी टिप्स कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अब बात करते हैं टिप्स नंबर एट की। तो देखिए, जब भी आप सब्जी छिलके और सब्जी वगैरह काटते हैं तो काटते समय अगर आप उसके नीचे न्यूज़पेपर या किसी भी तरह का कोई पॉलीथीन वगैरह रख लेंगे तो आपका जो फर्श है नीचे का वो गंदा नहीं होगा, साफ़ रहेगा बिल्कुल। और इस तरह से आपके समय की भी बचत होगी। और अब बात करते हैं टिप्स नंबर नाइन की। तो यहाँ पे देखिए, ये जो मिर्ची है ना ये बहुत जल्दी सूख जाती हैं विंटर में, जिनके पास फ्रिज नहीं होता है। तो आप अगर बिना फ्रिज के इसे लंबे टाइम तक रखना चाहती हैं तो आप इनके डंठल हटा के और आप इस तरह से स्टोर कर सकती हैं। ये मिर्ची का जो टाइम है ना अब और आठ दिन बढ़ जाएगा, ये कभी भी ख़राब नहीं होती हैं इस तरह से। और ये बहुत ही कमाल की टिप्स है, मैंने कई बार इसको अपनाया हुआ है। और अब बात करते हैं टिप्स नंबर टेन की, और बहुत ही बढ़िया सी ये टिप्स है। तो विंटर में फ्रूट खाने का ना कभी-कभी मन नहीं होता है क्योंकि ठंडे होते हैं तो सारे फ्रूट वेस्ट हो जाते हैं ऐसे पड़े पड़े घर में। तो बस इनको डाल दीजिए गर्म पानी में और दो तीन मिनट में ही अंदर तक वार्म हो जाते हैं। उसके बाद आप आसानी से बच्चों को, बड़ों को, बुज़ुर्गों को, सबको फ्रूट खिला सकते हैं और बहुत ही आसानी से। और ध्रुव आज बहुत बहुत खुश है क्योंकि आज उसे उसका फेवरेट कार्टून <laughs> देखने को मिल गया है। तो कौन सा टिप्स आपको सबसे अच्छा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब मैं शेयर करूँगी आप सबसे एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी।
तो मैंने ले लिया है यहाँ पे कुछ पोहा और उसको अच्छे से दो तीन बार वॉश कर लिया है ठंडे पानी से। और इसको देखिए ऐसे अच्छे से निचोड़ने के बाद ना इसमें मैंने चॉप किया हुआ थोड़ा सा डाल दिया है ऑनियन, उसके बाद थोड़ा सा ग्रीन चिली। और छोटे बच्चे हैं तो आप ग्रीन चिली को स्किप भी कर सकते हैं और उसकी जगह आप ब्लैक पेपर या फिर रेड चिली डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने बॉईल किए हुए दो चार आलू इसमें ऐड कर दिए हैं और उसके बाद सारे जो भी मेरे पास मसाले अवेलेबल थे वो मैंने डाल दिए हैं। और ये बहुत ही यमी लगता है खाने में और इंस्टेंट झटपट से बनने वाला ब्रेकफास्ट है। और आजकल मैं जितने भी ब्रेकफास्ट आप सबको बताती हूँ ना वो सब इंस्टेंटली बनने वाले होते हैं, क्योंकि लेडीज़ों की जो मॉर्निंग की सुबह होती है ना विंटर की, वो बहुत ही फास्टली होती है और बच्चों के लिए कुछ हेल्दी बना पाना उनके लिए एक चैलेंज होता है। तो बस ऐसे आप झटपट से इस तरह से विंटर में बच्चों के लिए हेल्दी ब्रेकफास्ट बना के और उनके टिफ़िन में दे सकती हैं। और ये देखिए कितनी आसानी से ये बन जाते हैं। और मैंने इसी तरह से सारे राउंड राउंड शेप में बना के ना, और ये aalu chat की तरह आप इसे खिला सकते हैं बच्चों को, बड़ों को, सभी को। और ये बहुत ही क्रिस्पी होता है खाने में। और आप चाहो तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन मैंने डीप फ्राई नहीं किया है, मैंने सिर्फ इसको तवे पे सेक लिया है। और ये बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुआ था और एक हेल्दी ब्रेकफास्ट हो जाएगा। इस तरह से अगर हम बनाएंगे ब्रेकफास्ट को तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन में और बड़ों को नाश्ते में भी दे सकते हैं मॉर्निंग में। तो इस तरह का अगर नाश्ता बच्चों को मिल जाता है ना तो बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं और ये बड़े और बच्चे सभी आराम से खा सकते हैं और बहुत ही यमी और एकदम पेट भरने वाला नाश्ता है। तो आ जाइए आप सब भी इस तरह का ब्रेकफास्ट खाने के लिए। तो प्लीज़ आप सब ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये ब्रेकफास्ट रेसिपी, बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली है झटपट से और बहुत यमी लगती है खाने में। तो चलिए आज का मेरा ब्रेकफास्ट आप सबको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो जो बैटर मैंने रख दिया था थोड़ा सा, और शाम को इस तरह से देखिए मैंने ये पकोड़े टाइप बना के ना शेप में, और ऐसे देखिए राउंड राउंड इसको फ्राई कर लिया था। और ऊपर से मैंने थोड़ा सा चावल का आटा इस पर चिपका लिया था, जिसकी वजह से ये बिल्कुल भी तेल नहीं पी रहे थे, बिल्कुल ऑयल फ्री हो गए थे अंदर से। और ये खाने में बहुत बहुत ज़्यादा यमी लगे थे। तो चलिए इस वीडियो का करूँगी यहीं पे एंड, और आप सबसे मिलूँगी कल के एक अच्छे से ब्लॉग में। और इसी तरह से अपना प्यार सपोर्ट बना के रखिए चैनल पे आप सब। तो चलिए मिलती हूँ आप सबसे कल के ब्लॉग में अच्छे से टॉपिक के साथ, अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, enjoy yourself, bye bye, tata. और सबसे अच्छा टिप्स आपको कौन सा लगा है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा।